इस Printer में आपको एक साल की वारंटी मिलेगी। पैंतीस से चालीस सेकंड में इससे प्रिंट निकाल सकते हो आप। Printer से आप पंद्रह हज़ार प्रिंट निकाल सकते हैं। Hello viewers, welcome back to YouTube channel Xpress Printing के यूट्यूब चैनल में आपका फिर से एक बार स्वागत करता हूँ। मेरा नाम शेखर और Xpress Printing का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल अभी आप लोग इस वक्त देख पा रहे हो। I hope आवाज़ अच्छी आ रही होगी। काफ़ी लोगों को कंप्लेन होती थी कि आवाज़ नहीं आ रही। ट्राई करूँगा इसलिए थोड़ा सा लाउड बोलने की। आज इस वीडियो के टाइटल से आप लोगों को पता चल भी गया होगा कि इस वीडियो में हम कवर करने वाले Epson S C F one thirty printer जो आता है Epson की तरफ से, F130 का the only printer in India, sublimation में ए फोर साइज में, जिसकी एक साल की वारंटी आती थी। अभी तक जो हम Printer सेल कर रहे थे वो बेच रहे थे F L one thirty, L eight zero five Epson का, L one eight double zero, L one three double zero and L eight zero five zero भी चल रहा है अभी, L one eight zero five zero भी चल रहा है। मतलब काफ़ी पाँच छः Printer भी चल रहे हैं। किसी की भी Printer की कोई वारंटी गारंटी नहीं आती, आप लोगों को पता होगा। लेकिन अगर कोई भी इस काम को स्टार्ट करना चाहता है tshirt printing के बिजनेस को, तो उनके लिए वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाली है, क्योंकि इससे पहले वीडियो नहीं आई हमारे चैनल पे। हम इस वीडियो में printing की Printer की बात करने वाले हैं। Epson printer S C F one thirty, ये रहा Printer, ये रहा वन वन ईयर वारंटी, कितने रुपए का आता है, क्या क्या Printer के अंदर आता है, क्या खूबी रहती है, सारी की सारी चीज़ें इस वीडियो के अंदर हम कवर करके दिखाने वाले हैं आपको कि क्या क्या चीज़ें इसमें रहती है। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक, सारी चीज़ें हम आपको बताएंगे। Printer यहाँ पे रखा हुआ है मैंने, एक Printer मैंने ओपन करके रखा हुआ है अपना, जो हम यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। एक Printer मैंने कर रखा है यहाँ पे पूरा का पूरा जो अनपैक्ड है, जो बिल्कुल कंपनी के से आया है Epson से, sure colour S C F one thirty Epson exceed your vision. ये आपका पूरा Printer है विदाउट पैकिंग, और ये, ये विद पैक है और ये विदाउट पैकिंग है। चार कलर का Printer होता है, सियान, मेजेंडा, येलो, ब्लैक। आप देख सकते हो, कोई सा भी कलर उठा लो। तो T four nine P four ये कलर का कोड है पूरा का पूरा। ये देखिए, इनके सबके कोड अलग अलग हैं, one two three and four, इनके सबके कोड अलग हैं। T four nine P one P two P three P four. चार कलर का Printer है। लाइट सियान और लाइट मजेंडा इंक इसमें इन्वॉल्व नहीं होती, तो चार कलर आते हैं। जैसा ऐसे आपका एल वन थर्टी प्रिंट निकालता है ऐसे ही ये निकालता है, लेकिन बहुत सारी खूबियां हैं, इसी वजह से Printer चार गुना पाँच तीन चार गुना महंगा भी है उसके। इंक को रखते हैं अभी साइड में, बताता हूँ क्या क्या चीज़ इसके साथ आपको मिलती है। बॉक्स ही ओपन करते हैं, ज़्यादा बातें नहीं करेंगे। देखो यहाँ पे आपका ये Printer है, ये आपकी आती है पूरी की पूरी, ये दो पेज की आपकी ये मैनुअल आती है इस Printer के साथ कि Printer का मॉडल नंबर कौन सा है, क्या क्या इसमें printing टेक्नोलॉजी यूज़ हो रही है, हेड कौन सा यूज़ हो रहा है, कि नोजल कॉन्फ़िगरेशन, कितनी नोजल्स आप इसमें रिसेट कर सकते हो, इंक वगैरह कितने कलर की है, इंक की बोतल कौन कौन सी आती है, क्या क्या कनेक्टिविटी होती है, सारी चीज़ें हैं इसमें। इस चीज़ पे जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। मैं इस वीडियो में आपको सारी की सारी चीज़ें बिल्कुल समराइज्ड वे में बताऊंगा, बिल्कुल शॉर्ट वे में आपको बताऊंगा, ताकि आप लोगों को अच्छे से समझ में आए। अगर वीडियो थोड़ी भी हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। हमारे YouTube channel Xpress Printing Noida को सब्सक्राइब कर लेना, आगे भी वीडियोस आती रहेंगी इस चैनल पे, ठीक है।
बताता हूँ क्या क्या चीज़ आती है। Printer की कॉस्टिंग की बात करें तो एमआरपी आ जाता है आपका फोर्टी थाउज़ेंड, चालीस हज़ार रुपये, उनतालीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की कॉस्टिंग के साथ आता है। चालीस हज़ार रुपये का Printer आएगा आपका ये, ठीक है जी। अब Printer पे बात करते हैं कि इसके अंदर आपका मिलता क्या क्या है। Printer को ओपन कर लेते हैं अपन। ये लीजिए, चाकू उठा लिया हमने, काम शुरू। ये लीजिए, Printer ओपन कीजिए। सबसे पहला डाउट जो लोगों का आता है वो यही आता है कि सर हमारे Printer में यूएसबी नहीं निकली, हमारे में यूएसबी निकली है। तो उस चीज़ का डाउट भी आज क्लियर हो जाएगा कि Printer में आती है कि नहीं। देखो क्या होता है, हम रोज़ नया Printer ओपन नहीं करते। ये Printer वारंटी के साथ आता है तो हम Printer को ओपन भी नहीं करते। हम ऐसे आता है हमारे पास Epson से और हम आपको Epson से डायरेक्ट फॉरवर्ड कर देते हैं। एज अ डीलर हम काम करते हैं, ठीक है जी। आपको अभी इसमें एक पेपर आता है, डीएस ट्रांसफर जनरल पर्पज का पेपर, ये एक पेपर आता है सौ पीस की, ठीक है। इसको कर देते हैं इधर। आपका ये पेपर लेकिन होता महँगा है, ये Printer आपका हज़ार रुपये का, मतलब दस रुपये का एक पेपर होता है। मैं ये बोलूँगा आपको प्रिंट पेपर हम देंगे आपको, अच्छा देंगे, बेस्ट क्वालिटी देंगे, शायद इससे ही अच्छा होगा, ठीक है। बुराई नहीं करूँगा इस पेपर की, लेकिन इससे अच्छा दे सकता हूँ, ठीक है जी। ये इसमें कुछ मैनुअल्स वगैरह आते हैं, ये सब कोई ज़रूरत नहीं पड़ने वाली। ये ड्राइवर आता है, कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी ड्राइवर वगैरह की, सब कुछ प्रोवाइड करा दिया जाएगा आपको। और अगर हमारी हेल्प की भी ज़रूरत नहीं है, कुछ नहीं करना, Epson के कस्टमर केयर पे बात करनी है। ये नंबर देख रहे हो, one eight double zero four two five double zero one, इस नंबर पे कॉल करो। और ये वाला serial number X nine F J वाला जो ये सीरियल नंबर है, ये सीरियल नंबर आप लोग आ, क्या नाम है उसको बताइए। कस्टमर केयर पे जो एग्जीक्यूटिव होते हैं वो आपके घर पे ये Printer को इंस्टॉल करके जाएगा, इंक डाल के जाएगा, वाईफाई से कनेक्ट करके जाएगा और एक प्रिंट आपको निकाल के बता के जाएगा क्या क्या होता है। तो फालतू का हेडेक लेने की जरूरत नहीं, अगर पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो तो थोड़ा सा फायदा भी उठाओ उस चीज़ का, ठीक है जी। अभी इसमें क्या होता है, अभी इसमें अपन देख लेते हैं। देखो मेरे को तो इसमें अभी कुछ वायर ही नहीं दिखी, ठीक है। अभी इसमें देखते हैं कहाँ पे क्या क्या चीज़ें रहती हैं। ये आपका सेट है सर, ये लीजिए, ये वायर है। अभी देख लो, ये चार कलर की इंक आ गई है, ठीक है जी। ये चार कलर की इंक है, एक वायर, इसमें भी यूएसबी नहीं है। पहले यूएसबी आती थी, देखो मेरे पास एक यूएसबी पड़ी हुई है, ये वाली यूएसबी है। ये यूएसबी कितने पचास सौ रुपये की होगी, हम नहीं निकालते हैं, वो मैं बता देता हूँ आपको। ये यूएसबी नहीं आती, अब बंद कर दिया, क्यों? क्योंकि ये डायरेक्ट वाईफाई का Printer है, तो यूएसबी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। आपको चाहिए तो सौ पचास रुपये की आप, आप ले भी सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है उस चीज़ में, ठीक है। तो आती नहीं है, मेन ये है। इसमें आपकी ये आ गई पूरी इंक, देखो ये इंक आपको मिलेगी टी फोर, देखो जैसे येलो का उठा लेता हूँ मैं आपको, T four nine P four match हो रहा है पूरा। ये पैकिंग है जो Printer के साथ आती है और ये पैकिंग है जो आपको अलग से लेनी पड़ेगी। जब आपकी ये खत्म हो जाएगी तब आपको ये लेनी पड़ेगी। तो ये पैकिंग उस तरीके की आती है, इसी वजह से मैंने रखा था। इसको रखते हैं, सब चीज़ें साइड में करते हैं। Printer के साथ ये आ गया, यूएसबी नहीं आई है, ठीक है जी। चलो हमारा एक डाउट और भी ये भी क्लियर हो गया कि यूएसबी नहीं आती अब, ठीक है। Printer वगैरह के साथ ये सब चीज़ें हैं, कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी फालतू की चीज़ों की इन चीज़ों में। Printer वही है वाइट कलर का, साइड में रखा हुआ है, खोल के हमने आपको वही Printer दिखाएंगे कि किस तरीके से काम करता है। ये हमने पेपर लिया, पेपर डाला इसके अंदर, इसको करते हैं अपन बंद।
ये लीजिए, कर दिया बंद हमने और इसको करते हैं अपन अब साइड में। ये Printer हमने कर दिया साइड में। अब हम बात करते हैं अपने Printer की मेन की, जो हमें अभी आपको सारी चीज़ें मैं बताऊंगा क्या क्या आता है। सबसे पहले इस Printer को अगर आप ले रहे हो तो इसमें एक मेंटेनेंस बॉक्स होता है। आ जाओ दिखा देता हूँ, घुमा देता हूँ। चलो Printer को, यहाँ पे आपका ये मेंटेनेंस बॉक्स होता है, इसको आपको ओपन करना होता है इस तरीके से। ये ओपन करोगे, इसके पीछे आपको ये सारा मेंटेनेंस बॉक्स वगैरह इसमें मिल जाएगा, ठीक है। इसको आपको ज़रूरत भी नहीं है खोलने की, खुलेगा भी नहीं हाथ से शायद। हाँ ये देखो, ये मेंटेनेंस बॉक्स होता है इसके पीछे, ठीक है। ये मेंटेनेंस बॉक्स होता है यहाँ पे, ये आपको खोलने की ज़रूरत नहीं है। जब आपका मेंटेनेंस बॉक्स फिल हो जाए, पूरा हो जाए, तो तब आपको ये ओपन करना है। तो आपको ओपन करने की भी ज़रूरत नहीं है। आपको क्या करना है, कस्टमर केयर पे कॉल करना है, बोलना है मेंटेनेंस बॉक्स मेरे फ़ोन उसमें डालना है, तो आप सर्विस सेंटर पे ले जाके भी इसको कर सकते हो। सर्विस सेंटर वाले को बोल, जब आप कस्टमर केयर पे कॉल करोगे तो आप बोल देना मेंटेनेंस बॉक्स मेरा फिल हो गया, तो आप नया डाल दो। मेंटेनेंस बॉक्स होता क्या है वो बता देता हूँ आपको। मेंटेनेंस बॉक्स क्या होता है, जब आप printing करते हो ना, तो printing करने के बाद जो वेस्टेज होती है ना, जो इंक बेकार हो जाती है, खराब इंक होती है, वो सारी इस मेंटेनेंस बॉक्स में चली, स्पंज के अंदर वो सोख लेता है पूरा का पूरा, सक कर लेता है पूरा का पूरा, तो वो मेंटेनेंस बॉक्स में चली जाती है। कुछ टाइम, एक दो बार तो वो रिसेट भी हो जाता है, मतलब तीन एक महीने में के बाद आपको वो चेंज करना पड़ेगा, ठीक है जी। अभी इस Printer के साथ आता क्या है वो मैंने आपको बताया, एक मेन वायर आती है जो पीछे लग रही है, ये वाली देखो, यहाँ पे मैंने पीछे लगाई हुई है मेन वायर, ठीक है। यहाँ पे आपकी यूएसबी वगैरह लग सकती है, ये इसमें आपको यूएसबी लगेगी और इसमें आपकी लगेगी वाईफाई वाली। अगर आपको डायरेक्ट वाईफाई की वायर से कनेक्ट इसको करना है, वाईफाई, अगर वाईफाई दो तरीके से होता है, जैसे वायर के थ्रू आ जाए और एक वायरलेस। वायर के थ्रू उधर लगेगा, और अगर आपको वायरलेस करना है तो मैं आपको बताता हूँ कैसे आपको करना पड़ेगा। अभी जैसे इस Printer को अभी आप इसको ऑन ऊपर करेंगे तो ये ऑन तो कर रखा है देखो हमने, जब आप इसको ऐसे उठाते हो ना, इसको यहाँ से दोनों तरफ से उठाना है और यहाँ रुकेगा ये, और थोड़ा सा फोर्स लगाना है और ये रुक गया, यहाँ पे स्टैंड हो गया एक तरीके से, यहाँ पे स्टैंड है ये आपका, ठीक है जी। अभी हम क्या करते हैं, इस Printer में आपको चीज़ें दिखाता हूँ क्या क्या है। सबसे पहला है मेंटेनेंस, दूसरा है सेटिंग, तीसरा है वाईफाई। सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर आपके घर में कोई भी वाईफाई लगा हुआ है तो सबसे पहले वाईफाई के अंदर जाइए। यहाँ पे देखो ये रेड कलर है चारों तरफ से, red colour, screen screen touch नहीं है, पहले बता रहा हूँ। वाईफाई में जाना है, ओके पे क्लिक करना है, ऊपर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ठीक है। और यहाँ पे आपका जो डिवाइस नेम है, देखो जैसे मैं अभी इसको बैक करता हूँ, अभी मैं आपको दिखाता हूँ अपना। यहाँ पे आपको नीचे वाले इसमें जाना वाईफाई डायरेक्ट में, और यहाँ पे वाईफाई डायरेक्ट में जाके जब आप अपना चेंज सेटिंग पे क्लिक करोगे ना, इसमें चेंज सेटिंग वगैरह पे क्लिक करोगे तो आप अपना भी इसमें डाल सकते हो। अगर जैसे अभी मेरा एक कनेक्टेड है पूरा, ये मेरा कनेक्ट है, तो मैं इसी वजह से देखो अभी ये कनेक्टेड है मेरा, तो यहाँ पे आपको अगर आपको अपना कनेक्ट करना है तो मैं आपको वो बता देता हूँ। चलो वाईफाई पे जाना है आपको सबसे पहले, ठीक है, ऊपर वाले पे जाना है, फिर ऊपर वाले पे जाके चेंज सेटिंग पे क्लिक करना है आपको। चेंज सेटिंग पे वाईफाई सेटअप विजार्ड पे क्लिक करना है, ओके। सर्चिंग फॉर नेटवर्क, यहाँ पे आपका नेटवर्क आ जाएगा। जैसे मेरा Xpress Printing आ रहा है ना, तो जैसे मेरा Xpress Printing है तो मेरे को ओके पे क्लिक करना है, आईडी पासवर्ड डालना है, मेरा काम हो जाएगा, मैं इस पर कनेक्ट कर सकता हूँ। अभी तो मेरा इस पर ऑलरेडी ये कनेक्टेड है, ठीक है, तो इसको कैंसिल करते हैं अपन, इसको बैक पे लेके जाते हैं, ठीक है, इसको बैक करते हैं। मेरा तो कनेक्टेड है ऑलरेडी, यहाँ पे देखो कनेक्ट का ऑप्शन आ रहा है पूरा, तो मेरा तो कनेक्टेड है। तो आप इस तरीके से कनेक्ट कर सकते हो। अगर आपको कनेक्ट करना नहीं आता तो मैं आपको बोल रहा हूँ, आपको कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ और सिर्फ कस्टमर केयर पे कॉल करना और आपके घर आएगा। एक साल तक आपको सुविधा पूरी फ्री मिल जाएगी आपको, ठीक है। तो फालतू टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है आपको। अगर आपको कस्टमर केयर वगैरह पे भी कॉल रजिस्टर नहीं कर पाओ, हमें बता दो, हमसे लिया है तो आपको सारी चीज़ें हम बता देंगे, ठीक है। अभी बात करते हैं कि क्या क्या चीज़ इसके अंदर आती है, ठीक है। इधर करें हमने, अभी ये हेड है पूरा, ये हेड पूरा, स्पीड काफ़ी अच्छी रहने वाली है Printer की। अभी आपको सबसे पहले इंक डालने के लिए क्या करना पड़ेगा, ये इंक का बॉक्स है, ये अब आपको इस तरीके से हटाना है। यहाँ पे आपको ब्लैक डालनी है, इस तरीके से यहाँ से ओपन करा, ये ब्लैक, ये सियान, ये मजेंडा और ये येलो, ठीक है। चार कलर का है, तो चार कलर डालने के बाद ये बंद, ये बंद, ये बंद और ये बंद, और यहाँ से इसको डाल दो, ठीक है जी। आपको इंक डालने के बाद इसके अंदर इसको ऐसे पुश नहीं करना है कि प्रेशर से डालनी है, डाल देना, वो अपने आप अपने आप ले लेगा, ठीक है जी। इसको बंद करते हैं अपन। इसमें यहाँ पे आपको इंक वगैरह की दिखती रहेंगी कि कितना लेवल हो गया, जैसे इसका यहाँ पे दिखा रहा है, इसका पूरा पूरा दिखा रहा है, वो सब चीज़ें आपको दिखाती रहेंगी, ठीक है। अभी ये इंक का वो मांग रहा है कि आप कौन सी फिल करना चाह रहे हो, क्योंकि हमने इसको टच कर दिया था तो हम इसको प्रोसीड करेंगे। यस, हमारी इंक पूरी है, डिसमिस, ठीक है। आपको मेंटेनेंस के अंदर जाना है। सबसे पहले आपको इंक फिल करने के लिए आपको मेंटेनेंस के अंदर जाइए। मेंटेनेंस के अंदर जाने के बाद आपको क्या करना है, इसमें सारी चीज़ें मेंटेनेंस आप सिस्टम से भी कर सकते हो, करना चाहो तो फिल इंक पे क्लिक करना है, ओके। प्रोसेस वगैरह पे क्लिक करोगे आके तो ये आपका एक जगह हेड आके रुक जाएगा और फिर आपको ये ओपन करना है और इंक इसमें डाल देनी है, ठीक है जी। अभी हम बात करेंगे कि इसके साथ क्या क्या चीज़ आप, आप कर सकते हो। एक मिनट मैं इसको कर लेता हूँ एक बार पूरा, यहाँ से ये, ये और ये प्रोसीड, यस इंक है हमारे में, डिसमिस, ठीक है। अभी आ जाते हैं हम यहाँ पे। अब आपका दूसरा आता है सेटिंग का ऑप्शन। सेटिंग में देख लेते हैं, जनरल सेटिंग है, मेंटेनेंस वगैरह है, पूरा का पूरा प्रिंट काउंट, कितने प्रिंट वगैरह हो गए हैं, सब चीज़ें हैं। ये कोई खास काम आपके नहीं आने वाली। अगर आपको इन चीज़ों के बारे में जानना भी है तो आप कस्टमर केयर पर कॉल करके आप बुला सकते हैं। अभी बात करते हैं, ये आपका स्टैंड वगैरह हो गया, पीछे मेंटेनेंस बॉक्स हो गया, ये यूएसबी वायर नहीं आती इसके अंदर, एक मेन केबल होती है वो होती है। इसको यहाँ पे करते हैं अपन बंद, यहाँ पे इसको बंद करते हैं। और अब क्या करते हैं हम, यहाँ से आपको बंद करना है इसको, ओके डिसमिस। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको ट्रे देखिए, ट्रे आप देख सकते हैं, ये ट्रे लगी हुई है। इस ट्रे के अंदर आपको पेपर लगाना है। यहाँ से आपका ये आपका प्रिंट निकलता है, ये बाहर रखनी है, दोनों के दोनों आपको बाहर रखनी है। ये आपका यहाँ से प्रिंट निकल के आएगा और यहाँ से आपका प्रिंट जाएगा, ठीक है। आपका क्या करना है, आपको इसको अभी ऊपर वाली को नीचे कर देता हूँ। अभी आपको पेपर लगाना किस तरफ है, देखो जैसे ये वाला पेपर है ना आपका, जो जिस तरफ आपको प्रिंट करना है ना वो साइड हमेशा नीचे रखनी है। उसका रीज़न ये है, देखो अभी सपोज करो ये पेपर यहाँ पे ट्रे में है, तो ये पेपर क्या होगा, ऐसे जाएगा और ऐसे मुड़ेगा, ऊपर जाके ऐसे मुड़ेगा, ऐसे मुड़ने के बाद फिर यहाँ से printing होना स्टार्ट होगा, ठीक है। तो आपको यहाँ ये वाली साइड जो, जो प्रिंट होनी है साइड वो हमेशा नीचे रखनी है, इस तरफ रखनी है जो साइड प्रिंट होनी है। यहाँ से Printer जाएगा और यहाँ से ऐसे मुड़ेगा और यहाँ पे फिर हेड होता है, हेड से प्रिंट होना स्टार्ट होगा, ठीक है। तो इसी वजह से हम इसको नीचे रखते हैं। इसमें पेपर आप एक रुपये वाला इस्तेमाल मत करना, लो क्वालिटी का, printing क्वालिटी आपको अच्छी नहीं मिलेगी। तो आपको या तो एसरेस का पेपर इस्तेमाल कर लेना या उसके साथ जो आता है वो इस्तेमाल करना। ये जो Printer जो पेपर, हाँ अगर आपने हमसे परचेज करा है तो हम ये आपको लेड ड्राई का पेपर देते हैं, ये भी आप इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। अभी मैं इसको यहाँ पे लगाता हूँ इस तरीके से, जितने पेपर आए वो आप लगा सकते हो। एक चीज़ और, ये सबसे पहले Printer आपको जब मिलेगा ना वो ऐसे मिलेगा, ऐसे। तो आपको क्या करना है, इसको पुश करना है, इसको थोड़ा दबाना है और इधर को करना है, ऐसे कर दिया, ये देखो, ठीक है। इस तरीके से आप इसको कर सकते हो। पेपर लगाया है यहाँ पे इस तरीके से, इधर की तरफ रखना है पेपर, इधर की तरफ, ठीक है, ब्लू की तरफ नहीं रखना, इधर की तरफ रखना है। और ऐसे इसको दबाओ और पेपर को इसको थोड़ा सा टच कर दो ताकि ये आपका पेपर परफेक्ट रहे इसमें, ठीक है। अभी यहाँ से इसको बंद कर देते हैं, ये बंद हो गया, ठीक है। ये बंद होने के बाद अब आपको क्या करना है, बंद होने के बाद आपको सिंपली सिस्टम के अंदर जाना है। वाईफाई कनेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, Epson S C F one thirty printer का ड्राइवर गूगल पे डालना है, F C Epson S C F one thirty driver. Driver पे क्लिक करो, सबसे पहला लिंक आएगा, ओपन करो, नीचे ड्राइवर का ऑप्शन आएगा, डाउनलोड करो। डाउनलोड करने के बाद इंस्टॉलेशन का ऑप्शन आएगा, इंस्टॉल कर लेना। इंस्टॉल करने के बाद जब आपका ये कनेक्ट हो जाएगा वाईफाई से, तो ये Printer का जो नाम है एस सी एफ एक्स होती है, S C F one hundred आएगा, तो उस पर क्लिक करना तो कनेक्ट हो जाएगा। और प्रिंट की कमांड कैसे देनी है वो चीज़ मैं अभी आपको मैं वीडियो में दिखा देता हूँ। सबसे पहले आपको क्या डालना है, Epson S C F one thirty driver, ये नीचे आया हुआ है, ड्राइवर पे क्लिक करना है। सबसे पहला लिंक आएगा Epson dot co dot in की वेबसाइट पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, थोड़ा सा वेट करना है। वेट करने के बाद आपको थोड़ी सी दो से तीन सेकंड बाद यहाँ पे ड्राइवर का ऑप्शन अपने आप आ जाएगा। ड्राइवर पे आपको क्लिक करना है, यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करना है, यहाँ पे एक्सेप्ट करना है इसको। एक्सेप्ट करने के बाद आपका यहाँ पे जो ड्राइवर है वो इंस्टॉल होना स्टार्ट हो गया। यहाँ पे आप देखो ये आपका thirty two point four M B का है। जैसे ही ये इंस्टॉल होता है फिर मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से आपको इंस्टॉल इंस्टॉलेशंस वगैरह करनी है। सबसे पहले इस चीज़ का ख्याल रखना है कि आपको अपना जो Printer है वो वाईफाई से कनेक्टेड रखना है। जब आपको वाईफाई से कनेक्ट करोगे उसके बाद ही ये सिस्टम से कनेक्ट हो पाएगा आपका Printer. यहाँ पे आपका ये डाउनलोड हो गया। डाउनलोड होने के बाद आपको क्या करना है, सबसे पहले इसको, ये आपका डाउनलोड है, ये डाउनलोड हो गया। डाउनलोड होने के बाद आपको क्या करना है, जहाँ पे डाउनलोड हुआ है उसको कॉपी करना है, राइट क्लिक करके इसको कॉपी करने का है और आपको डेस्कटॉप पे लेके आना है इसको। यहाँ पे डेस्कटॉप पे इसको लेके आ गए, ठीक है। यहाँ पे मैंने एक ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा था तो इसको करते हैं साइड में, जो नया है हम उस पर बात करते हैं। ये आ गया। यहाँ पे आपको क्या करना है, लेफ्ट वाला आपको माउस ये दो, दो बार क्लिक करना है। दो बार क्लिक करने के बाद यहाँ पे एडमिन का पासवर्ड पूछेगा, जो होगा आप डाल देना। ओके पे क्लिक करना है। यहाँ पे Epson S C F one hundred series आएगा, Epson S C F one thirty नहीं आएगा, S C F one hundred series ही आएगा। सेट अ डिफॉल्ट Printer, जो भी ऑलरेडी आपका कोई Printer इसमें ऑलरेडी इंस्टॉल होगा सिस्टम में तो वो हट जाएगा डिफॉल्ट से और ऑटोमेटिकली अपडेट सॉफ्टवेयर होता रहेगा जब भी इसका अपडेट आता रहेगा। ओके, ओके पे क्लिक करना है, यहाँ पे एग्री पे करना है, टर्म एंड कंडीशन पे अप्लाई करके। अभी ये आपका क्या है, इंस्टॉल होना स्टार्ट हो गया है ड्राइवर। इंस्टॉल होने के बाद अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से होता है ये आपका।
सबसे पहला ऑप्शन इसमें क्या आएगा, जब आपका इंस्टॉल हो जाएगा इसके बाद ये आपका पूछेगा कि कौन सा Printer, जैसे आपने मैंने आपका Printer कनेक्ट कर रखा है Epson अपने Xpress Printing के वाईफाई से, यहाँ पे आपका Printer का नाम आएगा Epson S C one hundred. आपका नाम आने के बाद आपको क्या करना है, उस पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे वो कनेक्ट आपका ऑटोमेटिकली हो जाएगा। फिर आपको क्या करना है, फिर आपको कोरल ड्रॉ या फोटोशॉप कुछ भी आपको ओपन करना है वो आप कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे अभी एक फ़ोटो ये गूगल से उठाई हुई है, यहाँ से मैंने ये फ़ोटो उठाई हुई है, ठीक है, ये गूगल से ये फ़ोटो उठाई हुई है मैंने। अब आपको इस फोटो को क्या करना है, ये मेरा अभी इंस्टॉल हो गया पूरा, ठीक है। अभी आपको क्या करना है, कोरल ड्रॉ के अंदर जाना है आपको, ये कोरल ड्रॉ में फ़ोटो निकाला है। अभी कमांड कैसे देनी है आपको, पूरा का पूरा लैंडस्केप में मैंने डाला हुआ है, पोर्ट्रेट में जो भी आपको प्रिंट निकालना है वो आप निकाल सकते हैं। कंट्रोल पी पे क्लिक करना है। इस Printer में आपको क्या करना है, प्री प्रेस पे जाके मिरर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सबसे पहली बात, यहाँ पे आपको जनरल पे वापस क्लिक करना है, यहाँ पे Epson S C F one hundred जो Printer आपका वो सेलेक्ट करना है। सेटिंग पे आपको क्लिक करना है। मोर ऑप्शन पे आप जाके देखोगे तो ऑलरेडी मिरर पे मिलेगा। अगर ये मिरर नहीं है तो आपको वहाँ प्री प्रेस में जाके मिरर करो, वरना ये मिरर हमेशा रहने देना और यहाँ पे बाय डायरेक्शनल printing पे ओके रहने देना। ओके पे क्लिक करना है आपको, फिर बाद में सेटिंग पे क्लिक करना है। अभी यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट साइज ए फोर रखना है, ओरिएंटेशन लैंडस्केप है क्योंकि मेरा तो पोर्ट्रेट भी करना चाहो पोर्ट्रेट भी लंबा भी आप कर सकते हो उसको। पेपर टाइप पे आपको खास ध्यान देना है। अगर आप कोई भी कर रहे हो मटेरियल जैसे कि फैब्रिक, टेक्सटाइल मटेरियल, चाहे आपका टी शर्ट्स है, चाहे आपका कुशन है या आपकी माउस पैड है, जो भी आप कपड़े का आइटम प्रिंट कर रहे हो तो आप इसमें पेपर टाइप जो रखो हो टेक्सटाइल वाला रखना है आपको। और अगर आप मग प्रिंट कर रहे हो, फ्रेम प्रिंट कर रहे हो तो आपको यहाँ पे आपका रखना है रिजिड वाला, ठीक है, ये रिजिड वाला आपको करना है। क्वालिटी आपको हमेशा इसकी स्टैंडर्ड रखनी है, पहले सबसे पहले स्टैंडर्ड ट्राई करनी है। और अगर आपको लग रहा है स्टैंडर्ड करने करने के बाद भी आपको वो कलर नहीं मिल रहे हैं, अच्छा कलर नहीं आ रहा, तो आप इसको हाई भी कर सकते हो। लेकिन मैं इसमें स्टैंडर्ड सेलेक्ट करूँगा। स्टैंडर्ड सेलेक्ट करने के बाद कॉपी कितनी प्रिंट आउट आपको निकालने हैं वो है, कॉपीज पे ओके पे क्लिक करना है, अप्लाई पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको प्रिंट पे क्लिक करना है। अभी मैं आपको यहाँ पे प्रिंट पे क्लिक करता हूँ और फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से आपका ये सेटिंग आया। सबसे पहले मैं आपको यहाँ से प्रिंट पे क्लिक कर देता हूँ। अभी ये देखिए printing की कमांड चल गई है। यहाँ पे आप देखो printing का ऑप्शन आ रहा है, Printer सेलेक्ट कर दिया था, printing का ऑप्शन आ रहा है और स्पीड आपके सामने ये देखो। जो लोग पहले भी Epson का एल एक सौ तीस चला रहे थे, आठ सौ पाँच चला रहे थे, कोई सा भी Printer आप चलाओ, मेरे को नहीं लगता इससे बेहतर स्पीड आपको मिल पाएगी। कलर आपको अच्छे मिल जाएंगे। चार कलर का Printer है, कुछ कलर ऐसे होते हैं जो चार कलर वाला नहीं बना पाता, जैसे छः कलर वाला बनाता है, लाइट से लाइट मजेंटा जो एक्स्ट्रा इंक होती है, लेकिन स्पीड आपको मिलेगी, एक साल की वारंटी आपको इसमें मिल जाएगी, तो वो सब फ़ायदे आपको वाईफाई की सुविधाएं मिल जाएगी आपको इसमें। आप कोई भी वाईफाई वाला Printer लोगे तो वो इक्कीस बाईस हज़ार रुपये से कम नहीं मिलेगा, और ये वाला Printer आपको जो आपको चालीस हज़ार रुपये की रेंज में मिलता है, इसमें आपको वाईफाई तो मिलता मिलता है, स्पीड भी आपको मिल जाती है। ये आप देखो एक दिन में आप इससे अगर हज़ार प्रिंट भी निकालना चाहो, I think निकाल सकता है, हमने नहीं निकाले, लेकिन मेरे को लगता है हज़ार प्रिंट आप आराम से इससे निकाल सकते हो। बाकी और चीज़ मैं इसकी एक बार पढ़ लेता हूँ कि क्या क्या चीज़ इसमें खासियत है। ये आपका प्रिंट कंप्लीट, मेरे को नहीं लगा एक मिनट भी लगा है, एक मिनट में आपका ये printing कंप्लीट हो गया है। इसी तरीके से आपको इसकी printing करनी है। बाकी और चीज़ मैं आपको देख लेता हूँ, इसमें एक चीज़ खास रहने वाली है, वो मैं एक बार देख लेता हूँ इसकी वारंटी का। हाँ, इसकी वारंटी आप देखिए, या तो आपको क्या करना है, या तो वारंटी आपको मिलेगी एक साल की, ये आपको शायद कोई बताए ना बताए, मैं आपको बता रहा हूँ। या तो इसमें आपको वारंटी मिलेगी एक साल की, और अगर आपने एक साल से पहले इस Printer से पंद्रह हज़ार प्रिंट निकाल दिए तो इसकी आउट ऑफ वारंटी कंसिडर ही हो जाएगा। मतलब अगर आपने इसके दस दिन में पंद्रह हज़ार प्रिंट निकाल दिए ना, वैसे तो नहीं निकल पाएंगे, पर अगर आपने पंद्रह हज़ार प्रिंट निकाल दिए इसके दस से पंद्रह दिन में या जितने भी दिन में एक साल के अंदर अंदर, तो जिस दिन पंद्रहवा हज़ारवा प्रिंट निकलेगा उस दिन ये printer out of warranty consider हो जाएगा। वो चीज़ भी मैं आपको बता देता हूँ। वारंटी का बता दिया, इलेक्ट्रिक कॉन्फ़िगरेशन की ज़रूरत है नहीं आपको। डायमेंशन इसकी क्या है, डायमेंशन क्या है, वजन इसमें साढ़े चार किलो है, ठीक है। और ए फोर में ये प्रिंट निकालता है, ग्यारह बाय आठ कुछ का हो गया ये। इन्वायरमेंट टेम्परेचर दस से पैंतीस डिग्री जो इंडिया का है ही, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। कनेक्टिविटी क्या है, यूएसबी है और आपका वाईफाई है, वाईफाई मैंने बता दिया। और आपको यूएसबी का क्या है, यूएसबी पोर्ट भी मैंने आपको बताया, लगा के बस Printer से कनेक्ट कर देना है, वो सब चीज़ें हैं, ठीक है। इंक वगैरह है, मीडिया हैंडलिंग क्या है, ए फोर का L T R tray, L T R tray इसको ही बोलते हैं, ठीक है, नीचे वाले को एल टी आर ट्रे बोलते हैं। इंक वगैरह सी एम वाई के है, एक सौ चालीस एम एल की एक बोतल आती है, इसमें चार कलर की बोतल आती है, वो है। प्रिंट वगैरह का है। बाकी इसकी पैंसठ सेकंड, देखो यहाँ पे आपका है पैंसठ सेकंड में आपका प्रिंट निकाल देगा, वो हाई पे, मैंने स्टैंडर्ड पे निकाला तो आधे में निकाल दिया, पैंसठ सेकंड पे आपका प्रिंट निकाल देगा। रोल वगैरह सपोर्ट ये करता नहीं है, काफ़ी लोग रोल वगैरह लगाते हैं तो रोल वगैरह ये सपोर्ट नहीं करेगा, ठीक है। इसमें बाकी और चीज़ कोई इतनी खास है नहीं, जो चीज़ थी मैंने आपको बता दी है वो ये Printer आपके सामने है, एस सी एफ एक सौ तीस, एक Printer ऐसा मात्र जो आपको एक साल की वारंटी के साथ Sublimation में मिलेगा। आपको हमारे पास नोएडा Xpress Printing में आपको परचेज करना कर सकते हो। अगर आपने कहीं और से परचेज करा है तो मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी कि किस तरीके से आपका ये रहने वाला है। कोई भी, कोई भी प्रॉब्लम आती है, कुछ नहीं है, कॉल करो Epson के कस्टमर केयर पे, उस पर कॉल करोगे आपके घर बंदा आएगा, आपका सब चीज़ करके जाएगा। बाकी वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल हो, एक बार बोल दिया, दूसरी बार बोल देता हूँ, हेल्पफुल लगी हो तो आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, कमेंट में डालिए अगली वीडियो किस टॉपिक पे बननी चाहिए, उस पर बनाने की जल्द से जल्द ट्राई करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।